नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका अपना दोस्त मेस्टर संतोज जकताब और सौगत करता हूँ आप सभी का हमारे इस यूटूब चैनल पर जिसका नाम है टेकनोलोजी विद संतोज जकताब तो दोस्तों एक रिक्विस्ट मैं आपको करना चाहता हूँ इस चैनल पर जो वीडियो है और उसे आप सुनते हो और अगर आपको पसंद आते हैं तो उसको लाइक करना मत भूलिए और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और राइट साइट में जो नोटिफिकेशन का बटन रहता है उसको ओन कर दीजिए ताकि हम कोई भी वीडियो अपलोड करें तो उसकी जानकारी आप तक जल्दी से जल्दी पहुचाए जाए तो दोस्तों मैं आज एक और प्रेजेंटेशन लेकर आया हूँ और इस MP3 Cutter क्या होता है उसमें हम अपने मन्पसेत रिंग्टोन बना सकते हैं तो बहुत सारे लोग हैं कि उनको दिक्कत आती है कि बहुत जो रिंग्टोन है अपने मन्पसेत की वो बनाने में प्रॉबलम आती है तो मैंने सोचा कि क्यों ना उन सभी लोगों के प्रॉबलम को इसलिए मैं यह presentation बना रहा हूँ जिसका नाम है MP3 Cutter तो MP3 Cutter में आप जाते हैं आपका ज्यादा वक्त ना जाया करते हुए चलते हैं MP3 Cutter के अंदर क्या-क्या है यह पहले आप देखेंगे तो शुरू करते हैं हमारा presentation जिसका नाम है MP3 Cutter तो दोस्तों MP3 Cutter में मैंने प्रविश्च कर लिया है और जैसे ही मैंने प्रविश्च किया वो MP3 Cutter में मेरे जो सौंग है वो सभी दिखा रहा है तो कुछ सौंग की लिस्ट मैं आपको दिखा देता हूँ दिखिए तो यह सभी WhatsApp के audio थे तो यही सभी जो सौंग है वो अभी दिखा रहा है तो MP3 Cutter में यह सौंग की लिस्ट आती है तो हम कोई भी एक गाना चुनकर उसको अपनी मनपसंद रिंग्टोन बना सकते हैं तो रिंग्टोन बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ता है उसके बारे में मैं आभी आपको बता देता हूँ तो पहले MP3 में बटन जो हैं वो कितने हैं वो पहले में आपको बता देता हूँ तो यह सबी सौंग की जो लिस्ट है वो अभी ओपन हुई है तो मैं उसको एक बार बैक करता हूँ तो मैं इसको अभी सिलेट कर रहा हूँ भर दो जोली तो इसको सिलेट करने के बाद हमको कुछ बटन्स मिलते हैं वो अभी देखेंगे देखेंगे पहला यह पहला बैटन है जिससे हम सौंग को रिवाइंड कर सकते हैं इससे हम प्ले कर सकते हैं इससे हम फौरवर्ड कर सकते हैं और जो हमें रिंग्तोन जो बना है उसको हम सिल भी यहां से कर सकते हैं तो दोस्तों यह चार बटन है पहला बटन है रिवाइंड का दूसरा है प्ले का तिसरा है फोरवर्ड का और चोता है सेव का जो हम कोई भी रिंग्टोन बनाते हैं तो इस सेव बटन से हमें सेव करने पड़ती है तो आगे हम देखेंगे क्या है देखिए देखिए यह 0.00 यानि कि इसका मतलब यह होता है कि यह जो गाना है वो जिरो सेकंड से शुरू होता है और बाइडिफॉल्ट उन्होंने 15.05 यानि कि 15 सेकंड की ही रिंग्टोन दी है तो हम को अगर रिंग्टोन बनानी है तो हम क्या करेंगे 15.05 है जो एडर बॉक्स है उस पर हम डबल टैप कर देंगे तो उसको हमें डबल टैप कर दिया है नीचे नंबर का कीबोर्ड आता है लेकिन हमारे रेकॉर्डिंग शुरू होने के कारण वो नंबर का जो कीबोर्ड है वो बताता नहीं है तो मैं आपको बताता हूँ देख ये नंबर का कीबोर्ड होता है तो हम उससे तो उसमें जो भी लिखा होता है वो सभी हमें डिलेट करना पड़ता है ताकि हम अपने हिसाब से कुछ सिकंड डालके उस रिंग्टोन को दुबारा सेट कर सके तो मैं अभी डालता हूँ 43 यानि कि 43 सेकंड मैं यहां अड़ करता हूँ ताकि वो रिंग्टोन 43 सेकंड के बज़े लिखिए तो मैंने 43 सेकंड अड़ कर दिये हैं और हम जब सेकंड लिखते हैं तब नीचे जो डन का बटन आता है तो उससे डन करना पड़ता है और डन करने के बाद हमारा जो नंबर कीबोर्ड होता है वो क्या हैड हो जाता है तो हम रिंग्टोन देखेंगे कि यह सचमुच 43 सेकंड की बनी है क्या तो हम उसको प्ले करते हैं तेरी तर्मर में तिल धर्म के मुआता है जिसको तू चाहे एद भी तू बुलाता है तेरी तर्मर सद चुकाई मैं भी आया हूँ जिसकी बिकड़ी हार्म पी जाहे तू बनाता है तो देखिए दोस्तों जैसे 43 सेकंड खतम हुए वो रिंग्टोन जो थी वो अपने आप ही स्टॉप हो गए है तो हम फिर एक बार देखते हैं कि वो सचमुच 43 सेकंड ही एडिट बॉक्स में एड है या और कुछ है देखिए यह देखिए 43 एडिट बॉक्स तो दोस्तों यह आप जो है इसमें एड आती है तो इसलिए हमको यह दिक्कत पैदा होती है क्योंकि जो एप के एड होती है तो उसको भी हमको लेप्टोराइट स्वाप करके निकालना पड़ता है और फिर एक बार हमको जो एडिट बॉक्स है वो दिखाता है तो प्लीज समझ जाईए इस एड के कारण थोड़ी बहुत दिक्कत मुझे इस वीडियो बनाने में आती है तो दोस्तों सचमुझ उसमें 43 ही लिखा है एडिट बॉक्स में तो मैं इस पर कंफर्म हुआ हो कि यह जो रिंग्टोन बनी है वो 43 सेकंड की बनी है तो हम उसको सेव करेंगे तो सेव कैसे करेंगे तो मैंने सेव पर डबल टैप कर दिया है यानि कि सिलेट किया है तो यह जो रिंग्टोन है वो सेव होगी देखिए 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 सेव बटन आता है कैंसर और सेव ये दो बटन आते हैं तो हमें सेव पर डबल टैप करना पड़ता है ताकि वो रिंग टोन सेव हो सके तो दोस्तों इस तरीके से हम MP3 कटर से आपके कि जो चाहे गाने को सिलेट करके मैंने उपर जो तरीका बता है उस तरीके से आप मनपसंद रिंग टोन बना सकते हो तो दोस्तों मैंने ये टुटुरेल शॉट हो इसलिए यही ट्रॉपिक पर चर्चा की है कि MP3 कटर में रिंग टोन केसी बनाए जाती है तो हम अभी ये देखेंगे कि ये रिंग टोन सेव हुए है या नहीं देखेंगे उसने पढ़के दिख्या है कि वो रिंग टोन है तो हम उसको एक बार देखते हैं कि उसमें क्या-क्या आप्शन आते हैं देखेंगे प्ले प्ले सेंड रिंग टोन रिनेम डिलीट एडिट टैग कैंसल तो ये सबी आप्शन आते हैं तो हमको अगर इसकी रिंग टोन रखनी है तो हम यहां से भी रिंग टोन रख सकते हैं और दूसरा एक तरीका मैं आपको बता देता हूं कि MP3 cutter के folder में आप internal memory से जाएंगे और उस रिंग टोन को copy या cut करके हमारे जो internal memory में folder रहता है folder ringtone का तो उसमें अगर आप paste करेंगे तो आपको आसानी से ये ringtone आपके mobile में रखने में हो सकती है तो दोस्तों ये था हमारा छोटा सा टूटूरेल कि रिंग्टोन केसी बनाई जाती है MP3 कटर से तो दोस्तों ये टूटूरेल आपको कैसा लगा ये फिड़ बैक मुझे मेरे परसनल चैट पर दीजिए तो इस वाइदे के साथ मैं संतोज जक्ता आपका दोस्त आपको कहता हूँ अलविदा धन्यवाद